गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं Hindi में chapter 10 तितली रानी, जो कि एक कविता है। देखो बच्चों, बगीचे में फूलों पर क्या क्या उड़ता दिखाई देता है? क्या क्या उड़ता दिखाई देता है हमें? बगीचे में फूलों में हमें तितली दिखाई देती है, भंवरे दिखाई देते हैं छोटी छोटी चिड़िया दिखाई देती है छोटे छोटे कीट पतंगे दिखाई देते हैं, रात को जुगनू भी उड़ते हैं बगीचे में, है ना? तितली कहाँ दिखाई देती है हमको? बगीचे में दिखाई देती है फूलों पर मंडराती हुई। और घर के अंदर तितली क्यों नहीं दिखाई देती? क्योंकि घर के अंदर फूल नहीं होते, इसलिए नहीं दिखाई देती। तितली फूलों पर क्यों बैठती है? क्योंकि फूलों का रस पीती है तितली, ठीक है? अब देखो, तितली को पकड़ना चाहिए या नहीं? नहीं पकड़ना चाहिए तितली को, क्योंकि उसके पंख बड़े नाजुक होते हैं। अगर हम उसे पकड़ें, उसे छुएँ तो उसके पंख खराब हो जाते हैं। तितली बहुत सुंदर और चंचल होती है। बच्चे सुंदर चीज़ की ओर आकर्षित होते हैं और उसे पाना चाहते हैं, ठीक है? अब देखो, अब हम पढ़ते हैं, रंग बिरंगे पंख तुम्हारे इधर उधर मंडराती हो, कली कली से फूल फूल से उनका रंग ले आती हो, इंद्रधनुष के रंग साथ ले जहाँ जहाँ तुम जाती हो, बच्चे बूढ़े और युवा सबका मन हर्षाती हो। देखो, बच्चा बोल रहा है कि रंग बिरंगे पंख तुम्हारे। बच्चों, तितली के कैसे रंग, पंख होते हैं? रंग बिरंगे होते हैं, एक ही रंग के नहीं होते, तरह तरह के सुंदर रंग उसमें होते हैं। और उन पंखों को लेकर वो क्या करती, इधर उधर मंडराती है। मंडराती का क्या मतलब होता है? चक्कर लगाना, ठीक है। कली कली से फूल फूल से, एक कली से दूसरे फूल पर उनका रंग ले आती हो। जब तुम इधर उधर मंडराती हो तो ऐसा लगता है कि जैसे हर कली से हर फूल से तुम उसका रंग ले आई हो। इंद्रधनुष के रंग साथ ले। अब क्या है, जब जब तितली इधर उधर मंडरा रही है, तरह तरह के रंग बिरंगे फूलों पर मंडरा मंडरा रही है, कली कली पर मंडरा रही है, तो ऐसे लग रहा है कि इंद्रधनुष के रंग सारे तितली के पंखों में आ गए हैं। तो इंद्रधनुष के रंग साथ ले जहाँ जहाँ तुम जाती हो, बच्चे बूढ़े और युवा सबका मन हर्षाती हो। तो वो रंग बिरंगे सुंदर पंखों को लेकर जब जहाँ जहाँ तुम जाती हो तो क्या होता है, तितली को देखकर बच्चे भी खुश होते हैं, बूढ़े भी खुश होते हैं और युवा, युवा यानी कि जवान, यंग जो लोग होते हैं, यानी कहने का अर्थ है कि तितली तो सबको अच्छी लगती है, चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों या फिर जवान लोग हों या आपके जैसे छोटे बच्चे हों, सबको अच्छी लगती है। सबका मन हर्षाती हो। हर्षाती का क्या मतलब होता है? खुशी देना, खुश कर देना, सबको खुश करती हो। तो इन पंक्तियों का आशय है कि रंग बिरंगे पंखों को लेकर तुम इधर उधर मंडराती हो और ऐसे लगता है कि जैसे हर फूल से, हर कली से तुमने उसका रंग ले लिया हो और इंद्रधनुष के रंग तुम्हारे पंखों में आ गए हैं और जब तुम इंद्रधनुष के रंगों को साथ लेकर जहाँ जहाँ भी तुम जाती हो, वहाँ चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों या जवान लोग हों, सब खुश हो जाते हैं तुम्हें देख के। इंद्रधनुष क्या होता है बच्चों? इंद्रधनुष होता है बारिश के बाद आसमान में दिखाई देने वाला सात रंग का धनुष होता है, ठीक है? बारिश के बाद दिखाई देता है ये। अब आगे पढ़ते हैं। तितली रानी यह बतलाओ, हमसे तुम रूठी हो क्यों? फूलों से तो फूलों से तो बातें करती, हमसे दूर रहती हो क्यों? पास यदि हम आए तुम तुरंत दूर उड़ जाती हो, हमसे भी तो करो मित्रता, इतना क्यों शर्माती हो? अब बच्चा कह रहा तितली से कि तितली रानी हमें यह बतलाओ, हमसे क्यों रूठी रहती हो? रूठी मतलब नाराज़ क्यों हमसे? तुम फूलों से तो बातें करती हो, वो फूलों पर मंडराती रहती है ना, तो बच्चे को लग रहा है कि वो फूलों से तो बातें कर रही हैं, फूल उनके दोस्त हैं तितली के, लेकिन हमसे दूर हमसे दूर रहती हो क्यों? हमसे क्यों दूर रहती हो? पास यदि हम आए तुम्हारे तुरंत दूर उड़ जाती हो। जैसे ही बच्चे तितली को खुश होकर देखते हैं और दौड़ दौड़ कर उसे पकड़ने जाते हैं ना, तो तुरंत उड़ जाती है। तो बच्चा कह रहा है यदि पास हम तुम्हारे आते हैं तो तुम दूर क्यों उड़ जाती हो? हमसे भी तो करो मित्रता। मित्रता यानी कि दोस्ती करो, हमसे फ्रेंडशिप करो। इतना क्यों शर्माती हो? तुम हमसे क्यों शर्मा रही हो? हम तुमसे दोस्ती करना चाहते हैं। तो ठीक है बच्चों, अब आपको इस जो कविता है इसका अर्थ समझ में आ गया होगा अच्छे से। ठीक है, अब हम इसे एक बार अच्छे से पढ़ते हैं फिर से। रंग बिरंगे पंख तुम्हारे, इधर उधर मंडराती हो, कली कली से फूल फूल से उस उनका रंग ले आती हो, इंद्रधनुष के रंग साथ ले जहाँ जहाँ तुम जाती हो, बच्चे बूढ़े और युवा सबका मन हर्षाती हो। तितली रानी यह बतलाओ, हमसे तुम रूठी हो क्यों? फूलों से तो बातें करती, हमसे दूर रहती हो क्यों? पास यदि हम आए तुम्हारे, तुरंत दूर उड़ जाती हो, हमसे भी तो करो मित्रता, इतना क्यों शर्माते हो।
प्यारे बच्चों, आपको तितली रानी कविता बाय हार्ट याद करनी है एट लाइन और एट लाइन आपको अपनी कॉपी में भी लिखनी है, ठीक है? आप ऐसे भी कर सकते हैं कि एक तरफ़ आप सुंदर सी तितली बनाओ, फूल बनाओ और दूसरी तरफ़ आप पोएम लिखो। आपको अच्छा लगेगा। आपको इस तरह से प्यारी प्यारी तितली बनाएँगे आप, फूल बनाएँगे, उसके बाद आप एट लाइन अपनी कॉपी में इसको लिख लीजिएगा, ठीक है बच्चों? तो ये आज का होमवर्क है आपका कि आपको तितली रानी कविता याद करनी है, बाय हार्ट एक लाइन याद करनी है, अपनी बुक में भी, अपनी कॉपी में लिखना है इसको, ठीक है?